नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। एक दिन की गिरावट के बाद तेजी कंटिन्यू रहती हुई नजर आती है। Nifty 50 15,700 के ऊपर है, 100 पॉइंट की तेजी दिखाई पड़ती है। निफ्टी बैंक में भी तकरीबन एक परसेंट की तेजी है। निफ्टी मिड कैप भागता हुआ नजर आता है 1.57 परसेंट, जिसके कारण एडी रेशियो भी हमें एडवांस के फेवर में जाता हुआ नजर आ रहा है। कमोडिटी के बारे में बात करें, क्रूड ऑयल, नेचुरल गैस में शानदार तेजी बनी हुई है, एक परसेंट से ज़्यादा की तेजी है, जो कि ऑफकोर्स क्रूड ऑयल में तेजी आती है, इंडिया के लिए अच्छी बात नहीं है, लेकिन जो है वो तो है ही। गोल्ड और सिल्वर में थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग होता हुआ नजर आता है। करेंसी मार्केट के बारे में बात करें, यहाँ पर भी पॉजिटिव बात नहीं है कि रुपी आपको कंटिन्यूअसली वीक होता हुआ नजर आता है। ग्लोबल इंडाइसेस के बारे में बात करें, मिक्स सिग्नल से ज़्यादा वॉलेटिलिटी कहीं पर भी नहीं है, थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है तो थोड़ा ऊपर जा रहा है, थोड़ी बहुत आपको यहाँ पर मूवमेंट दिखाई पड़ती है। F I I D I I activities के बारे में बात करें, FIIs ने 1300 करोड़ की बाइंग की है और डी आई आईज ने ऑलमोस्ट 600 करोड़ की सेलिंग की है, फिर भी नेट हमें खरीदारी दिखाई पड़ती है, एक अच्छी बात बनकर आती है। निफ्टी के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि कल के दिन लास्ट में हमें जो रिकवरी देखने को मिली वो कंटिन्यू रहती हुई नजर आई है और मार्केट आज पूरा मूड जो था कंसोलिडेशन का देखने को मिला with some positive bias. Consolidation ही था लेकिन थोड़ा ऊपर जाता हुआ नजर आता था। डेली कैंडल पर देखते हैं तो आप देख पाएंगे हमें गैप अप ओपनिंग देखने को मिली। गैप अप ओपनिंग के बाद गिरावट हुई और वो गिरावट कवर हो गई, वहां से हमें पॉजिटिव सेंटिमेंट कंटिन्यू रहता हुआ नजर आया और पंद्रह हज़ार सात सौ के ऊपर अच्छी क्लोजिंग देखने को मिली है। ऊपर के लेवल से आपको कोई बड़ा प्राइस रिजेक्शन भी दिखाई नहीं पड़ता, बहुत ही अच्छी बात है। आरएसआई के बारे में बात करें, 68 प्लस आरएसआई है तो स्ट्रेंथ हमें बहुत ही अच्छी दिखाई पड़ती है। कल की गिरावट के बाद मैंने एक्सपेक्ट किया था कि पहले की तरह 20 डेज के मूविंग एवरेज पर निफ्टी हमें सपोर्ट लेता हुआ नजर आ सकता है, लेकिन फिलहाल ऐसा दिखाई पड़ता है अगर 100-200 पॉइंट की गिरावट होती है तो एफआईआई तैयार बैठे हैं खरीदारी करने के लिए, इसलिए छोटी सी भी गिरावट होती है तो सस्टेन नहीं हो पाती, तुरंत ही बाइंग होती हुई नजर आती है। अच्छी बात है, तो यहाँ पर हमें भी वही रणनीति अपनानी है, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी अपनानी है। हर हंड्रेड पॉइंट पर डिफरेंस पर हमें बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नजर आता है, fifteen thousand four hundred, five hundred, three hundred, ये सब कुछ बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो यहाँ पर खरीदारी के बारे में सोचना चाहिए। ऊपर के रेजिस्टेंस के बारे में बात करें, 15,800 का level as a strong resistance दिखाई पड़ता है पिछले चार पांच दिनों से। अगर ये लेवल टूटता है तो 16,000 तो ऑफकोर्स हमारा नेक्स्ट टारगेट हो सकता है। न्यूज़ के बारे में बात करें, Mazagon Dock के रिजल्ट्स आए हैं, 247% का राइज देखने को मिला प्रॉफिट में वाई वाई बेसिस पे, बहुत ही अच्छी बात है। Yes Bank रिलेटेड भी न्यूज़ है, 10,000 करोड़ वो रेस करना चाहते हैं वाया डेट सिक्योरिटीज, फिलहाल ज़रूरत भी है Yes Bank को। Yes Bank से रिलेटेड एक और न्यूज़ है कि सीबीआई ने गौतम थापर को चार्ज किया है फॉर Crore Yes Bank loan fraud. तो अच्छी बात है, अगर ऐसा कुछ होता है तो देश में जागरूकता फैलती है, ऐसे केसेस हमें कम आते हुए नजर आ सकते हैं और ऑफकोर्स Yes Bank के लिए भी पॉजिटिव बात बनकर आती है। टाटा डिजिटल बहुत ही जोर में दिखाई देता है। ये भले ही शेयर लिस्टेड नहीं है, लेकिन टाटा ग्रुप में कुछ बड़ी प्लानिंग होती हुई नजर आती है, जो कि ऑफकोर्स हमें पता भी है, सब कुछ ऑनलाइन में शिफ्ट होता हुआ नजर आता है। टाटा डिजिटल ने ऑनलाइन फार्मेसी वन एमजी को एक्वायर कर लिया है, बिग बास्केट को भी कर लिया, जिसका डायरेक्ट फायदा टाटा कंज्यूमर को होता हुआ नजर आएगा। अब टाटा डिजिटल ने वन एमजी को भी एक्वायर कर लिया है, तो जो ऑनलाइन बिजनेस है वहां पर टाटा ग्रुप हमें बहुत ही एग्रेसिवली एंटर होता हुआ नजर आता है। बहुत ही अच्छी बात है, कंपनीज के लिए भी अच्छी बात है और एज अ कस्टमर हमारे लिए अच्छी बात है। कंपटीशन होगा तो कोई गलत फायदा भी नहीं उठा सकता। तो अगर आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ कोई फीडबैक दीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.